Hello friends, welcome to Tech HM YouTube channel. आज हम इस video में बात करेंगे कि आप अपना Caste Certificate kaise बनवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बिना किसी भाषण के चलिए देखते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने गूगल क्रोम में सरल हरियाणा टाइप कर लेना है। सरल हरियाणा टाइप करते ही आपके पास जो पहली वेबसाइट आएगी उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको ऐसा एक इंटरफेस देखने को मिलेगा। आप थोड़ा सा यहाँ पर नीचे देखोगे तो यहाँ पर रजिस्टर्ड हेयर का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपना नेम लिखना है, उसके बाद आपको ईमेल आईडी डाल देनी है, then number डालकर यहाँ पर आपको अपना एक पासवर्ड डालना है जो कि आठ से लेकर पंद्रह करेक्टर तक का होना चाहिए। और यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। स्टेट सेलेक्ट कर लेने के बाद आपको यहाँ पर कैप्चा फिल करके then आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सबमिट करते ही आपकी जो आईडी है वो एक क्रिएट हो जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पर लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। लॉगिन वाले ऑप्शन में आपको अपना यहाँ पर आईडी डालनी है। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे अपना पासवर्ड डाल देना है। Then आपको कैप्चा फिल करके लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। लॉगिन हो जाने के बाद आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपकी प्रोफाइल यहाँ पर लॉगिन हो चुकी है। आपको यहाँ पर साइड में देखेंगे तो आपको यहाँ पर अप्लाई फॉर सर्विसेज वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको व्यू ऑल अवेलेबल सर्विसेज पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको सारी की सारी सर्विसेज जो आपके पास यहाँ अवेलेबल है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। Then आपको यहाँ पर सर्च वाले ऑप्शन में जाकर आपको Caste Certificate यहाँ पर टाइप कर देना है। Caste Certificate टाइप करते ही आपके सामने Caste Certificate के रिलेटेड सर्विसेज यहाँ पर आ जाएंगी। तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर Caste Certificate, उसके बाद टपरीवास caste certificate, then schedule caste certificate तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। तो हमें आपको जो भी यहाँ पर अपना सर्टिफिकेट बनवाना है आपको उस पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर मैं Caste Certificate आपको यहाँ पर बना के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले Caste Certificate पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पर अपनी फैमिली आईडी को यहाँ पर डाल देना है। अगर आपके पास फैमिली आईडी है तो यहाँ पर टिक करके आपको यहाँ पर अपनी फैमिली आईडी को लिख देना है और यहाँ पर click here to fetch family data के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करते ही आपकी जो फैमिली डाटा जो डाटा है वो फैक्च हो जाएगा और यहाँ पर आपके मेंबर जितने भी फैमिली आईडी में मेंबर हैं उनके नाम आ जाएंगे। और आपको जिसका भी आपने Caste Certificate बनवाना है आपको उस पर क्लिक करके सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा, जिसे आपको यहाँ पर डाल देना है और click here to verify OTP पर क्लिक कर देना है। Click here to verify OTP पर क्लिक करते ही आपका ओटीपी वेरीफाई हो जाएगा और आप जब नीचे आओगे तो आपकी यहाँ पर जो भी आपकी फैमिली आईडी में डिटेल है वो सारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो आपको इसे चेक कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आ जाना है। नीचे आओगे तो आपको यहाँ पर फ़ोटो अपलोड का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको अपनी एक पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो आपको अपलोड कर देनी है। तो आपको यहाँ पर बीस से पचास के बी के बीच बीच में आपको एक अपनी पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो यहाँ पर अपलोड करनी है। तो चलिए मैं आप यहाँ पर पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो अपलोड कर देता हूँ। पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो अपलोड हो जाने के बाद डिस्ट्रिक्ट देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना एरिया सेलेक्ट कर लेना है कि आप रूरल एरिया में रहते हो या अर्बन एरिया में। उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी तहसील को सिलेक्ट कर लेनी है। Then आपको जिस भी आप शहर या गांव में रहते हैं उसे आपको यहाँ पर लिख देना है। Then नीचे आओगे तो आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट डिटेल देखने को मिलेगी। आपने कौन सा सर्टिफिकेट बनवाना है तो उस हिसाब से आपके यहाँ पर कैटेगरीज जो भी आपने, आप जिस कैटेगरी में आते हो उस हिसाब से आप यहाँ पर डाल दीजिए। यहाँ पर एप्लीकेंट कैटेगरी में अगर गवर्नमेंट जॉब में हो तो यहाँ अगर नहीं हो तो आप यहाँ पर नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय यहाँ पर डाल सकते हो। देन प्री वेरीफाइड में आपको नो क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर I agree वाले के पे टिक करके देन यहाँ पर कैप्चा फिल कर देना है। कैप्चा फिल करके आपको यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपके सामने एक ऐसा पेज ओपन हो जाएगा जिसे आपको स्क्रॉल डाउन कर लेना है। देन आपको यहाँ पर आपको यहाँ पर अपने अनेक्सर यहाँ पर अटैच कर देने हैं, जिसमें आपको एक अपना एड्रेस प्रूफ और एक अपना आइडेंटिटी प्रूफ यहाँ पर लगाना है। तो आप एड्रेस प्रूफ में वोटर आईडी कार्ड दे सकते हो और यहाँ पर और भी डॉक्यूमेंट्स है वो आप यहाँ पर दे सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पर आइडेंटिटी प्रूफ में आप अपना आधार कार्ड यहाँ पर आप दे सकते हो। तो उसकी जो आप फाइल है वहाँ यहाँ पर आप स्कैन करके यहाँ पर अपलोड कर दीजिए। अपलोड हो जाने के बाद आपको यहाँ पर सेव अनेक्सर पर क्लिक कर देना है। सेव अनेक्सर करने के बाद आपको यहाँ पर आपके जो अनेक्सर है वो यहाँ पर शो हो जाएंगे। देन आपको यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सबमिट करते ही आपकी जो फाइल है वो सबमिट हो जाएगी और आपके पास ऐसी एक रिसिप्ट देखने को मिलेगी जिसमें आपको यहाँ पर इस प्रिंट इस रिसिप्ट को प्रिंट करके रख लेना है। यहाँ पर ये कुछ दिनों का समय लेगा जिसमें आपकी जो डिटेल है वो वेरीफाई हो जाएंगी और वेरीफाई हो जाने के बाद आपका जो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक मैसेज आ जाएगा, नोटिफिकेशन सेंड कर दिया जाएगा आपके जो Caste Certificate के रिगार्डिंग, वहाँ से आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। या आप इनकी वेबसाइट पर आकर भी Saral Haryana dot G O V dot in पर आकर आप अपना सर्टिफिकेट है वो जो डाउनलोड कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स ये था सारा प्रोसेस Caste Certificate को बनवाने का। तो फ्रेंड्स अगर आपको video अच्छी लगे तो video को लाइक कर दें और आपको अगर इसमें कोई भी दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं।